नमस्कार दोस्तों आपका अपने यूटूब चनल ग्रेट पार्ट सहरा में अप अच्छे से दिपवाली मनाए होंगे दिपवली निकल गई है वह रधूर्वासु भी निकल गई है जो कि आप सफल हो इसलिए आपको तैयारी भी करनी पड़ेगी अब देखिए हमने पिछली वीडियो में SSC GD के एप्लिकेशन के बारे में बात कर ले थी इस तरीके से वेकंसी आई हैं और कितनी वेकंसी हैं आपको छूट किन किन चीजों में मिलने वाली है आपके हाइट कितनी होनी चाहिए रनिंग कितनी होगी और ओवराल सब्जेक्ट वाइज सिलिबस भी हमने देख लिया था ठीक है तो बहां तो हमारे लिए कुछ खास नही बात करूंगा कि आपको कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं कौन कौन से टॉपिक को छोड़ देना है कितना समय देना है कितने टॉपिक को आपको कवर करके आपको कितना समय देना है एक दूसरी बात करेंगे हम दो महीने के स्टाइट जी के बारे में आपके पास में समय न और बहतरीन strategy बताऊंगा कि आप निश्यत तोर पर सफल होगे लास्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसमें ठीक है अन्त में तीन step to quick success ऐसे कौन से तीन step है जो कि जो एक सफल व्यक्ति अपनाता है और उनको follow करता हुँ चलता और वो सफलता की और बढ़ता चला जाता है ठीक मिलेगी दोस्तों मैं बताऊंगा कि आपको किस तरीके से कौन से step है वो आपको सफल बनाएंगे ठीक है तो वीडियो को आन्त तक देखते रही है दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो आप प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों को सेर कर दीजिए क्योंक सब्सक्राइब करते अपने वीडियो में ठीक है कौन-कौन से टॉपिक पड़ें कौन-कौन से टॉपिक नहीं पड़ें पिछली वीडियो माने ओवराल सब्जक्ट वाइज आपको बता दिया था बीस कोशन होंगे एक सब्जक्ट के ठीक पोर्सन कितने चार रहेंगे एक सब्सक्राइब कोशन मिलेंगे और उसके मार्क मिलेंगे एक कोशन का डवल मार्क आपको मिलने वाले हैं टोटल कितने होंगे तो आपको यह ओवराल पता होना चाहिए ठीक है अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखिए तो आप देख लीजी अब मैंने यह जो पोर्शन बनाए गए थी चार उनको अलग-अलग बेटेज भाई कौन से टॉपिक का कितना बेटेज है ठीक है उतना मैंने लिख लिया है याप ठीक है तो सबसे पहले बात करेंगे हम रीजनिंग की ठीक है मैं आपको एक बहतरी इस्टेजी बताऊंगो जिससे कि आपके दो महिने में इतनी तगड़ी तयारी हो जाएगी आप यकीन मानिये आप पहली बार में ही आप अच्छे को आच्छे मार्क्स लेकर आ र उस टॉपिक एड़ किये गए है ठीक है आपको दो कोशन मिलेंगे हो सकता है कि एक ही कोशन मिले ठीक है एनलोगी आपको मिलना ही मिलना है एनलोगी का एक कोशन आपको हैंड़ परसेंट मिलेगा क्लासिफिकेशन का एक कोशन मिलेगा आपको ठीक है को कोडिंग को से दो कोश्तन मिलेंगे आपको टीरीज से दो कोश्तन मिलेंगे लोजिकल और का हो सकता है आप वी जाये और नहीं भी आ आपको missing number 100% अच्छे से त्यार करके जाना है missing number के आपको दो question आपको मिलने वाले है ठीक है statement statement के 100% दो को सनाएंगे एक question आएगा आपको statement से और दूसरा statement में ही मैंने add कर दिया है जो की कारवाई होती है ठीक है कारवाई ठीक वो पूर्वधारणा उसके दो कोसन आपको मिलने वाले हैं ठीक है पूर्वधारणा उसकी बनाएंगे वो लोग जो की करन्ट अफेर्स से जुड़ी हो ठीक है तो ध्यान रखना है उसके बाद में आपको non-verbal reasoning आ जाती है यह पूछेगा मिसले नियस में एक कोशन पूछा जाएगा चाहे वो तिरवुज हो ठीक है या फिर आयत की संक्या पूछ ले या फिर ब्रत्तों की संक्या पूछ ले कुछ भी पूछ सकता है तो ठीक है आपको non-verbal reasoning में ज्यादा नहीं complete करना आपको 45 टॉपिक कंप्लेट कर लेना और यहां से इतने टॉपिक कंप्लेट करना ठीक है तो आपको बहुत बड़ा सिलेवस नहीं है आप अच्छे से कवर कर सकते और लास्ट में बताऊंगा कि कौन से टॉपिक को कौन से सब्जक को कितना कितना समय देना है ठ अच्छे मिलें इसके 2 के चांसे ज्यादा नहीं है आपको के से एक हैम उसके बाद में रिलेशन से बिट्वीन नमबर इसका हो सकता है आप भी जाया और ना भी आए ठीक है लिए अब कि अधुरिज या ऐसे का नियुक्त और दोगाशन आपके अच्छे लेविल कि आएंगे आसां नहीं आएंगे उसके बाद में परसंटेज है परसंटेज फीवरिट है इसके दो कोशन मिलेंगे एक कोशन मिलेगा ठीक है चाहे वह मिकस के पूछ ले चाहे रेसियो भी कोशन मिल सकते हैं टामें डिस्टेंस से दो कोशन मिलेंगे एक हो सकता है नाबधारा से मिल जाए या फिर चाल वाले से मिल जाए ठीक है तो यहां से आपको कंप्लीट करना है यह नया एड किया है यह टॉपिक नया एड किया है रेशिया टाइम ठीक है इसको भी आप डाली होती है हर पाली एक कोशन डालता है fans परसंटेज यह आपको अच्छे लेविल के पूछेगा रेशी प्रोपोर्शन से बहुत आसान साता है यहां से बिल्कुल आसान आएगा ठीक है यह टॉपिक जो है मैंने टिक लगाए है वह बहुत अच्छे लेविल से कोईसर उठाता है यहां से ठीक है अब एक ही अलग कर दिया हैं डिसकाउंट ठीक है डिसकाउंट डिसकाउंट तो वैसे प्रॉफिट और लॉस का ही बहुत है लेकिन इसको अलग उठा दिया है तो यहां से भी एक कोशन बने गाई ही बनेगा तो यहां से और अच्छे लेविल का आए यहां से इंट्रेस्ट दोनों तरीके के चाहें वो सिंपल इंट्रेस्ट हो चाहें अजाया ऐसे ही उसके वाद मिसलेनियस में एक कोशन आ भी जाया और इसके लावा नहीं भी आए आपको यही टॉबिक पढ़ने है इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है अपको फालतू का आपको बिल्कुल टेच नहीं करना क्यों कि आपके पास में समय कम है और हमारे चैनल के माद्धियम से मैत बिजसर आपको करा रहे हैं ठीक है अभी सीजियल की सीरीज टॉपिक बाई चल रही है डिटेल से उसके बाद में आपको एक या दो दिन में आपको किसीरीज चालू हो जाएगी लाच बहतरीट में पढ़ाते हैं इतना बहतरीटीटी ऩरीटेसी एक अब चया यहां पर मिलने वाले हैं उसके बाद में आगे चलते हैं आगे चलते हैं जीके एंड जीए ठीक है इसमें जीके और जीए मैं आपको बता दू दोनों ही इस्टैटिक टाइप की होईंगी यानि की बन लाइनर आपको डीटेल से बिल्कुल नहीं पूछेगा ठीक बन लाइनर होंगी आपको अब देखी सबसे पहला अंसेंट हिस्ट्री में आपको पढ़ना है इंडस बैली यानि कि सिंदुवाइटी सब्विता ठीक है बहां से एक कोशन आपको 100% मिलेगा फिर एक को सब्सक्राइब महाजनपद या फिर मॉरेकाल दोनों मेंसे किसी मेंसे एक कोशन आपको यहां से पूछेगा फिर साउठ अटेक नियुक्तंष्त जो घरिटेजब्गाच राजा थे उनके बले में से हैंडेट से भशाइंट्परसेंट पूछता है फिर सुक और कुसाण ठीक है इसके वारे में हो सकता है तो पूछले या फिर नहीं भी पूछ सकता है मेडाइवल हिस्ट्री से आपको एक नहीं बलकि दो कोश्चन मिलेंगे मौडरन हिस्ट्री से आपको दो कोश्चन मिलेंगे इंडिन जोग्राफी से दो से ज्यादा ही मिलेंगे ती कि आपके हो सकता है तो रासब्ग्यान हो या फिर भी यह घ्रम्त घीक है वी तेन से रही की और गेंब जैसे खेल कूद हो गया खेल कूद से एक को सनाता है ठीक है प्ले निशिंप यूस्टेश में बता दूह को सन मिलंगे अब यह तो यहां आपको पूछेगा इंडियों से एक कुसेगा किस तरीके से आपको चाहे तो साहिक नदीयों के वारे पूछ ले चाहे तो उसकी दिसा के बाएंब पूछ ले चाहे उसकी लम्बाई के बाएं में किसी भी तरीके से आपको नदियों से ऊचलेगा, ढीक है, मैंने नदियों की डिटैल वीडियो मनाई है, ऑर वो प्लेलिट में आप चेक कर ले न, jeoography की इंडियन रिवर्टस के बारे में मताया है तो उसमे एक नदी के बारे में आपको समझाया गया थे तो यह तो रही मतलब जियोग्राफी और पोचाता है तो नदिया हो गई आपके घाटी हो गई फरियोजना हो गई ठीक है लेकिन यह सब पूछा जाएगा इस्ट्रेटिक टाइप से आपको डीपली बिल्कुल नहीं जाना है ठीक उसके बाद में एकोनिमिक्स आपको लूसेंट से ही कवर करना यह सारी चीज़ है ठीक है चाहे व इसी में कोई टोपिक में कसी भी चीज की उस तक पूछ लेगा ठीक है चाहे जोग्राफी की वाले की पूछ ले चाहे हिस्ट्री की पूछ ले चाहे एक पूछेगा फिर पॉन्टिनैंट कि कमादीप में आपका एक यह दूसन हेंटट परेंट मिलना इन ऐसा कोश्चन आएगा तो एक दूसन आपके ऐसे मिलेंगे जो की आप जो रोज मरा के चीज Roose कर रहे हैं उसमें से बी उठा लेगा ठीक तो सेंस वाले कोशन भी आप दिमाग लगा करिए यह कहीं किताब में नहीं मिलेंगे आपको कहीं से भी नहीं मिलेंगे आपको पढ़ने की आवस्सकता भी नहीं है ठीक है आप सेंस से उनको हैंडल कीजिए ठीक है एक दो कोशन ऐसा मिलेगा जो कि करेंट अफेर्स और दिसंबर यहां तक कि आपको कवर कर लेना है ठीक है ज़्यादा आप नहीं पड़े एक उसके बाद में देखिए यह तो हो गई मैथ जिये और रीजनिंग ठीक है इनके बारे में बात हो गई अब आई हंडी या फिर इंग्लस आफिर इंग्लिष मैं इंग्लिष को नहीं बता पढ़ना है ताहित आपको नहीं पढ़ना है ठीक है आपको एक तो आपकी पुस्तक हेंड़ परसेंट पूछेगा पुस्तक और उसका नाम ठीक दूसरा आपको हो सकता है तो बर्ण माला से कुश्चन आ जाए मोहाबरे आपको हेंड़ परसेंट पूछेगा और अच्छे लेविल का नया मोहाबरा होगा ठीक है स्सी जीडी हर बार में मोहाबरे की कंडिशन एक नई रखता है ठीक लोकत्ती से हो सकता है एक लोकत्ती और एक मोहाबरा ठीक दो ही आएंगे एक लोकत्ती और एक मोहाबरा ठीक उसके बाद में आपको बाक्यांस के लिए एक सब्द एंडड़ परसेंट मिलना है ठीक है बाक्यांस के लिए एक सब्द मिलना ही मिलना है ठीक उसके अलावा आपको बाक्या की सुद्धी करण आपको आपको बहनने ताव यह तीन अलग होंगे और एक चॉथा एक ऐसा होगा जो कि भेन होगा उनसे वह छाटना है ठीक है आपको पर्यावाची मिलने ही मिलने है पर्यावाची आपको मिलने है बिलोम सब्द मिलने है यह से एक कोईशन ही उठाएगा तो यहाँ पर मैंने मोटा-मोटा बता दिया उसके अलावा आपको अलंकार पूछेगा अलंकार पोचेगा लेकिन बाग की सुद्धी कराना इधर से उधर लगाना बाग ठीक है तो वो आपको ज्यादा से ज्यादा मतलब एक या दो या हो सकता है तो तीन कोशन तक पूछ ले ठीक है बहुत बड़ी बाद नहीं है आपको 20 में से 20 लाना आप 100 परसेंट ला सकते है आपके यह मैंने बता दिये लगवाग लगवाग आपके दस्वार कोशन तो यहीं बता दिये इसके अलावा आपको साहित बिल्कुल नहीं पड़ना है ठीक है अब देखिए आप एक और चलते हैं अब बात कर ली हमने रिजनिंग मैथ जीके और हिंदी के चारों टॉपिक की बात कर ली और हमने उनके अंडर में कौन कौन से बेटेज कितना दिया गया है वो सब बात कर ले अब बात आती है कि हम दो महिने में ऐसी कौन सी स्टेटजी प्लान करें कि हमारा सेलक्शन निश्चित हो जाए कौन कौन सी ऐसी स्टेटजी है क्योंकि हमारा सेलक्शन नि पड़ती है इस टेट जी टाइम से बनाने पड़ती है ठीक है और टाइम से कैसे बनेगी आपने माल लिया जाए रीजनिंग ठीक है मैथ मैथ ठीक है जी के और आपकी हो जाएगी हिंदी ठीक है अब इनको किस तरीके से आपको टाइम देना है आपके पास में 24 गंटे होते हैं जिसमें से आप 8 गंटे तो आप लगवग लगवग सोई लेते हो उसके अलावा भी आप 2-3 गंटे इदर उदर बिता देते हो ठीक है तो आपका कुल मिलाके आपका 12-13 गंटे आप यह बेस्ट हो जाते हैं ठीक है आप कुछ भी कर लिजिया आपको 12-13 गंटे 14-15 गंटे तक आपके बेस्ट होने ही होने है आप कुछ नहीं कर सकते इनको कि आप मैं सोचे कि मैं 13 गंटे पढ़ दू नहीं पढ़ सकते ठीक है तो आपको जो सही लगे 24 गंट में से आपको एक घंटा प्रती दिन आपको इसको देना है सब्सक्राइब। आपको मैत पढ़ना ही पढ़ना होगा, ठीक है, उसके बाद में आपको जीके के लिए एक घंटा देना है, या हो सकता है इसको दो घंटे आप पढ़ सकते हो, ठीक है, दो घंटे पढ़ सकते हो, उसके बाद में आपको हिंदी एक घंटा, एक घंटा आपको हिंदी को देना ह होगा उसके बाद में आप एक महीने तक आप मल लगा के आप इसको त्यार करते रहिए आप इसको कीजिए ठीक है उसके बाद में एक महीने के बाद में आप मौक लगाईए मौक टेस्ट किसी की भी सीरीज खरीद ले आप मौक लगाईए मौक कैसे करके लगाएंगे आप डेली आपको दो मौक लगाने है ठीक है दो मौक लगाएंगे पहला मौक लगाने के बाद में उसका अनलाइसिस करेंगे analysis करने के बाद में जहां जहां question कही हुए है उनको भी देखेंगे उसके बाद में business focus बहां करेंगे जहां से question गलत हुए है ठीक है एक बाद पूरा revise करेंगे उस topic को जहां से question गलत हुए है ठीक है इस तरीके से आप अपने जो तयार ही है उसको आप करेंगे ठीक है उसके बाद में आपको यह छोड़नी नहीं है एक महीने के बाद में मौक भी नहीं छोड़ना है पेपर जैसे आ जाता है मौक को आप पांच दिन पहले छोड़ देजिए पांच दिन पहले फोड़ देजिए बहुत जादा सोर्सिस की जरुवत नहीं है कि आप इधर पढ़ रहा है इधर पढ़ रहा है उस यूटूब से पढ़ लिए भागते जा रहा है कि मैं क्या करो क्या ना करो आपको सीधा फोकस यहां करना है सीधा फोकस आप अपने किताब उपर करिए और मैं किताबें आपको बता दूँ किताबें बता दूँ आपको जी के ठीक है आपको नई लूसान्ट के अलावा किसी से नहीं पढ़नी है ठीक है एक महीने भर में आप उसको अच्छे से कवर कर लेंगे इसके अलावा आपको मैत मैत आपके पास में जो भी हो जो भी हो एक्स वाई जैड ठीक है उसको आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए उसके बाद में हिंदी हिंदी की किताब भी आपको जो भी हो ठीक है और रीजनिंग reasoning ये तीन किताबे आपके पास में जो भी available हैं आप उनसे त्यार कर लीजिए अगर नहीं है तो दोस्तों से मांग लेजिए और दोस्तों के पास में भी नहीं है तो नहीं खरीद लीजिए ठीक है तो ये आपके पास में जो भी हो लेकिन जी के आपको lucent के लावा किसी से भी नहीं पढ़ना और उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना ठीक है इससे ज़्यादा आप पढ़ेंगे दुनिया की किताब इचान लेना लेकिन आपने कभी जिन्दगी में नहीं देखे रहे तो आपको इस तरीके से आप अपनी प्यारी पीजिये अब बात आती है यह तो होगी आपके आपके हमुआ किस टॉपिक को छोड़ दे किस टॉपिक को पड़े किस सबजेक्ट को कितना समय दे और इस टरीके से आपने strategy plan करें ठीक है यह होगी आपकी strategy और आपका syllabus ठीक है और syllabus का बेटेज अब चलते हैं जो main मुध्द्ध है यह सफल ब्यक्ति हैं वह कौन से तीन इश्टेप फोलो करते हैं जो कि सफल होते ही चले जाते हैं हम क्यों सफल नहीं हो पाते हैं हम आकर पीछे क्यों रह जाते हैं तो आए उस बारे में बात करते हैं देखिए सबसे पहला पॉइंट है आपकी clarity focus clarity of power focus यदि मान ले जाए आपने SSCGD को चुना SSCGD आपके target हो गया target को चुनने के बाद में आप उस पर focus कीजिए आप उसको पकड़िये किस तरीके से हम उसकी जो पढ़ रहे हैं हम ऐसा नहीं कि आज मैं भारत के नदिया पढ़ रहा हूं अभी दो मेट के बाद में कुछ और पढ़ने लगों ठीक है आपको पढ़ना है तो पूरा एकदम focus करके है ठीक है पहले चाहिए होगी focus आपको focus करना ही करना है ठीक उसके बाद में आपको consistency consistency आपको बेहत जरूरी consistency कैसे करने है आप कुर्सी पर सीदे बैठके पढ़िया और एकदम focus कर लीजिए बिल्कुल उसके अलावा मैंड में आपको बहर की बाते बिल्कुल नहीं आनी चाहिए यदि आप मैंत का average chapter कर रहे है तो average ही आपको दिमाग में होना चाहिए उसके अलावा आपको percentage पर नहीं जाना पुष्ट है ठीक है उसके बाद में consistency करने करने के बाद में उसको implement करना है कि क्या कर पा रहा हूं इस चीज को क्या मैं ऐसा कर पार रहा हूं ठीक है उस चीज को आपको करना है ठीक है उसके बाद में आपको review करना है और रिवियू आपको दो तरीके से करना एक तो आपको पुराना देखना है ठीक है कि मैं पहले से क्या गलती करता आया था क्या गलती मैंने की थी, उसको आपको देखना है, ठीक है, आपकी जिंदगी के बारे में नहीं बता रहा हूँ, आपकी पढ़ाई, आपकी इस्टडी के बारे में बता रहा हूँ, जो आपने पिछले एग्जामों में किया है, या फिर प्रेक्टिस सेड में आपने गलती किय हैं या आप जैसे नी दाना चीक और चीजे करना और फ्र फोन को परिसान करता है ठीक है तो उन चीजों पहरा पर रिवी mu करीं किकर आथ डि रिवी करने के ने यह ड्रीमो किद दूसरी साखक आती है इं प्रूब में do आपको डे वाई डे अपने आपको improve करना है आपको यदि आपने history पढ़ ली तो आप उसको और solid तरीके से किस तरीके से पढ़ सकते हैं आप उसको और improve कीजिए तीक है यदी आपने ये तीन और ही इस फॉलो कर लिये 100% करता हूं कि दुनिया का कोई भी exam जो कि आपने target किया ह है आप उसको पास करने से कोई माई का लाल नहीं रोख सकता तो आप उम्मीद करता हूं कि आपको यह चीजे पसंद आये होंगी और अगर वीडियो अच्छी लगी हो मेरे प्यारे दोस्त आपकी हमें जरूत है आपके सपोर्ट की जरूत है प्लीस हमें सपोर्ट कीजिए और हम पूरी लगन पूरी सिद्दत के साथ में आपकी त्यारी कराएंगे बिलकुल स्थी घी इससी जीडिकी बिलकुल फ्री बिलकुल फ्री आपको यूट्यूब पर फ्री क्लासे रहेंगी आपकी हिंदी रभीसर हिंदी जो है वो रभी हर पढ़ा रहे होंगे च deshalb आपको जादा पढ़ने की आसकत है ति किन प्रिजसराप कराएंगे math और reasoning के सार आपको reasoning कराएंगे, GS के सार आपको GS कराएंगे, GS और hindi आपको marathon टाइप में मिलेंगे । mat आपको practice भी करवाई जाएगी और detail भी कराए जाएगा, reasoning भी, practice भी और detail भी, तो आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, और अपने त्यारी को बेहतर कर सकते हैं तो मेरी तरफ से आपको बेश्ट अप्लक आपको कफल हो यह मेरी इच्छा है और मेरी विश्स आपके साथ में कमिसर हैंगी